बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहां पर बीजेपी ने उप्चुनाओं के लिए तत्याशियों की घोसना कर दी है तथिवपूर से शिशुपाल सिंग का नाम आगे आया है जोवट विधानसवा शेत्र से सुरोचना रावत का नाम घोशित किया गया है बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जहां बीजेपी ने अब प्रत्याशियों का नाम आज घोशित कर दिया है बहुत दिनों से अटकले चल रही थी कि किसका नाम आगे आएगा चार विधानसवा सीटों पर उप्चुनाव होने थे और एक लोगसवा सीट पर जिसको लेकर ये पूरी तैयारिया की जा रही थी कि कि किसका नाम आगे आएगा ज्यानेश्वर पाटिल, रेगाउं से प्रतिमा बागरी, जोबट से सुलोशना राबत और प्रत्वी पूर से शिशुपाल यादाव को उम्मीदवार बनाया गया है। इस पर अधिक जानकारी के लिए प्रदीप तलरेजा हमारे साथ चुड़ गए हैं। प्रदीप, उप्चनाओ के लिए प्रत्याशों के सूची आज बीजेपी ने जारी कर दी है। क्या अपडेट हैं। प्रदीप अगर देखा जा रहा है कि पिछड़ा वर्ग जो प्रदीप अगर देखा जाए कि पिछड़ा वर्ग जाए कि पिछड़ा जो है आदिवासी जो वर्ग है वो कहीं न कहीं बहुत एहम भूमी का निभाता है तो इसके लिए प्रशासन क्या कर रहे हैं। देखे लगतार हम अगर बात करें हैं भाती जन्ता पार्टी करें जा कॉंग्रेस की बात करें। लगतार ये देखा जा रहा है कि जो पार्टी पिछड़ा वर्ग को लेकर के आदिवासी को लेकर के लगतार जो प्रयास कर रही हैं। जाने का प्रयास कर रही है तो कही ना कही देखा जाएगा कि इस बार जो वोटर है वो कही ना कही अपनी एक आहम भूमिका नभाएगा। प्रदीप कॉंग्रेस ने पहले ही प्रत्याशों के नाम घोसित कर दिये थे लेकिन बीजेपी ने इतना टाइम लगा दिया क्या है पूरा मामला। इतना विलम में क्यों हुआ। प्रत्यासियों की घोशना कर दी है जिसमें खनवा से यदि यह जो एक दाव भी खेला है वो प्रत्यासियों की घोशना कर दी है। इसमें खनवा से ज्यानेश्वार पाटेल रहगाओं से प्रतिमा बागरी, जोबट से सुलोचना रावात और प्रत्वी पूर्ट से शिशुपाल यादाव को उम्मीदवार बनाये गया है।